जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं हूं प्रिंस। तो कैसे हैं आप सभी लोग और आपकी रनिंग कैसी चल रही है, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी को सारी बातें बिल्कुल विस्तार पूर्वक बताते हैं कि कब आएगा दोस्तों आप सभी का एडमिट कार्ड और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, कि आपके सेंटर भी बदल जाएंगे। बहुत सारे सवाल आप सभी के मन में आ रहे हैं। सभी का दोस्तों बिल्कुल विस्तार पूर्वक यहाँ पर जो है आप सभी को अ, समझाया जाएगा, कैसे कैसे दोस्तों सारी चीज़ें हैं वो भी आप सभी को समझाए जाएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को अभी तक आपने दोस्तों लाइक नहीं किया है तो लाइक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को बता दूं कि आप सभी के जो एडमिट कार्ड है वो कब आने वाले हैं, तो आप खुद से रिलेट कर सकते हैं इस चीज़ को, क्योंकि पहले 24 तारीख को फिजिकल थे, यानी आज ये 24 तारीख ही है, और 19 तारीख को दोस्तों आप सभी के एडमिट कार्ड आपके सामने आ गए थे, यानी 5 दिन पहले आप सभी के एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल गए थे। तो मेरे हिसाब से अगर आप 1 तारीख को फिजिकल करा रही है SSC GD, तो एक, अ, एक तारीख को फिजिकल हो रहा है, तो 5 दिन पहले आप खुद सोच सकते हैं कि 25 तारीख को आप सभी के एडमिट कार्ड आपके बीच में आने वाले हैं। ये तो रही भाई एडमिट कार्ड को लेकर बात। अब दूसरा सवाल ये खड़ा होता है कि भैया जो सेंटर है क्या वो भी बदल जाएंगे? तो चलिए दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं। तो मेरे भाई देखिए, सेंटर तो आपके जितने पहले थे उतने ही रहेंगे, सेंटर वो तो नहीं बदलेंगे। यानी जो सेंटर जैसे आपका क्या है, किसी का बीएसएफ में, किसी का सीआईएसएफ में, तो ऐसे सेंटर बनाए गए थे। किसी का काफी दूर था, एक बच्चे का कमेंट आया था मेरे पास कि मेरा 450 किलोमीटर दूर सेंटर बनाया गया। तो हो ये सकता है कि जिनके दूर थे उनको पास कर दिया जाए, और जिनके दोस्तों सेंटर मतलब काफी ज्यादा नजदीक थे, यानी पचास साठ किलोमीटर दूरी पर, उनको सौ दो सौ, सौ किलोमीटर तक भी उनको भेजा जा, भेजा जा सके, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन इतना नहीं था किसी का 50-60 तो मैंने अभी तक नहीं देखा था, लेकिन बच्चे बता रहे थे कि मेरा तो काफी नजदीक पड़ा है, ठीक है। तो सेंटर ऐसा नहीं है कि दोस्तों आपका पहले कहीं था तो बहुत दूर चला जाएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता है, ठीक है। हो ये सकता है कि पहले किसी शहर में था आपके नजदीकी शहर में, तो हो ये सकता है कि उसी न-, शहर को हटाकर कोई और नजदीक शहर आपको मिल जाए, ठीक है। सेंटर वही रहेंगे, ठीक है, सेंटर तो वही रहेंगे, लेकिन आपका दोस्तों थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। आपका पहले बीएसएफ में था तो सीआईएसएफ में हो सकता है, सीआईएसएफ में था तो दोस्तों Crpf में हो सकता है, तो ऐसे आपके चेंज हो सकते हैं। कंफर्म नहीं बोल सकता कि सभी के हो जाए, किसी किसी को हो भी सकते हैं, किसी किसी को वही सेम भी रह सकते हैं, ठीक है। नंबर 2 पॉइंट आपका क्लियर हुआ। नंबर 3 पॉइंट ये आता है भैया कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए आपके फिजिकल के लिए। तो देखिए स-, सबसे इस बात को नोट कर लीजिएगा कि जिनको एज में छूट, एज में सॉरी, आ, हाइट चेस्ट में छूट चाहिए, जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं ना, जैसे गोरखा वगैरह होते हैं, हिल एरिया से आते हैं, तो उनको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्लस उनकी जीरोक्स अपने साथ ले जानी है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में क्या किया, जैसे दोस्तों आपका जो है, आ, ये कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल, ठीक है, और अपना दोस्तों आधार कार्ड और मतलब आपकी मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, बहुत सारी चीज़ें आप सभी को वहाँ पर ले जानी है, ठीक है। और इनके सभी की ओरिजिनल जो कॉपी आपको वहाँ पर ले जानी पड़ेगी और इनकी दो या तीन तीन आपको जेरोक्स लेकर के ले जानी है अपने साथ। और जिनको इसमें छूट नहीं चाहिए, क्योंकि मैं आप सभी को जानता हूँ कि जो पहाड़ी एरिया होते हैं उनको ही छूट चाहिए होती है, जो एसटी वाले होते हैं उनको भी छूट चाहिए होती है। लेकिन यहाँ पर जो नॉर्मल है, ठीक है, उनको तो सिर्फ अपना एडमिट कार्ड, एक आ, मतलब अपना आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड ले सकते हैं और दोस्तों दो चार पांच फोटो आप ले जा सकते हैं, एक पेन, ये सारी चीज़ें आपको ले जानी है वहाँ के अंदर। और अपने बैग में कुछ खाने पीने की चीज़ें, दूध की बोतल दोस्तों, एनर्जी ड्रिंक, केले वगैरह, जो आपको एनर्जी दे वहाँ पर, वो सारी चीज़ें आपको ले जानी है, ठीक है। वो ये रनिंग के बाद आपको काम आती है वहाँ पर, ठीक है। जब आपकी हाइट और चेस्ट नपती है, जब वो आपको बैठा कर रखते हैं ना, तब खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हुआ था भाई, मैं ले नहीं गया था तो बाद में मुझे कि अपने दोस्तों से लेने पड़े थे, या वहाँ पर कैंटीन वगैरह भी हो जाती, कैंटीन वगैरह भी मिल जाती है, तो वहाँ से भी आप ले सकते हो, ठीक है, अगर आपके पास पैसे वगैरह है तो। बात ये हुई दोस्तों, चलो तीन पॉइंट आपके क्लियर हुए। चौथा पॉइंट ये होता है कि भैया वहाँ पर जो है हमारा, हम पहुंचे कितने बजे, जैसे हमारा साढ़े चार बजे से दोस्तों यहाँ पर एंट्री टाइम लिखा हुआ है, तो साढ़े चार बजे जाएं या कुछ थोड़ा बहुत लेट हो सकता है या पहले हो सकता है। तो देखिए मैं तो आपको यही बोलूँगी भाई, साढ़े चार अगर बजे लिखा हुआ है ना, तो आपको चार बजे वहाँ पहुँच जाना है, आधे घंटे पहले ही, क्योंकि आपको दोस्तों रनिंग वहाँ पर करनी है फर्स्ट बैच में, क्योंकि सेकंड बैच थोड़ा लेट वो कर देते हैं, थोड़ा धूप वगैरह निकल आती है उस टाइम पे। अगर आपको धूप से बचना है तो भैया आपको फर्स्ट बैच में कोशिश करनी है जाने की कि मेरा फर्स्ट बैच में जो है यहाँ पर नाम आ जाए। और आराम से दोस्तों आप फर्स्ट बैच में अपना अगर नाम मतलब अपने आप को फर्स्ट बैच में दौड़ाना चाहते हैं तो जल्दी आपका पहुंचने का एक ही आपके पास ऑप्शन है, वो है सिर्फ आपको जल्दी उठना है और जल्दी पहुंच जाना है सेंटर पर, ठीक है। रात को ऐसी अच्छी जगह सोएं भाई। देखो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, दो सौ तीन सौ रुपये का लोभ कर जाते हैं। कैसे? आप क्या करें, तीन से चार लड़के इकट्ठा होके एक रूम ले लें, अच्छा सा मतलब होटल वगैरह में रुके। ऐसा नहीं है कि आप सड़क पर सोए हुए हो, रात को मच्छर काट रहे हैं, नींद भी नहीं आई। जब आप, जब तक आपकी नींद अच्छे से नहीं प्रॉपर आएगी ना वहाँ पर, तो आप रनिंग अच्छे से नहीं कर पाओगे। इसलिए आपको कोशिश यही करनी है मेरे भाई, देखो आपके भाई जॉब लगने जा रही है तो दो सौ तीन सौ यार आप किराए में भी लगा दोगे। इसलिए आप ये करें, देखो एक तो अकेले लोगों के लिए, एक अगर सिंगल लड़का कोई रूम लेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। इसलिए कोशिश ये करें ग्रुप में जाकर वहाँ पर एक होटल है, उनसे बोल दें कि भैया हम तो पाँच जने भी एक रूम में रह जाएंगे, अगर आपकी पॉलिसी है तो रहने की, आप मुझे हमें रुका सकते हैं। अगर तीन लड़कों की है तो तीन लड़के एक साथ रुक जाएंगे। तो ऐसा करें, वहाँ पर बहुत सारे आपको नियर बाई दोस्तों होटल देखने को मिल जाएंगे, ओयो वगैरह या कोई भी जो भी चीज़ें हैं वहाँ पर आप रुक सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर रुक कर दोस्तों आप अपनी वहाँ पर अच्छे से अपने आप को दोस्तों वहाँ पर बॉडी को रिकवर कर सकते हैं, अच्छे से वहाँ पर दोस्तों सो सकते हैं। जब तक आपकी नींद पूरी नहीं होगी ना मेरे भाई, तब तक आप अच्छे से रनिंग नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको कोशिश यही करनी है कि आपको रात को अच्छी तरह से सोने का एक प्रबंध करना है, अपना जुगाड़ देख लेना है अच्छे से, कहीं भी किसी का रुकने का प्रबंध है जैसा ही बनता है, लेकिन अच्छे से सोने का देख लेना है, ठीक है। और सुबह को दोस्तों जल्दी से जल्दी आपको कम से कम साढ़े तीन बजे के समथिंग उठ जाना है, क्योंकि चार बजे वहाँ पर एंट्री भी करनी है। ऐसा नहीं करें कि आप चार बजे उठें और वहाँ पर जाने में आपको पाँच बज जाए, ऐसा नहीं करें, ठीक है। यानी आपको ये कोशिश करनी है कि आपको साढ़े चार बजे से एक घंटे पहले उठना है, ताकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पाँच पाँच किलोमीटर दूर होटल ले लेते हैं, उन्हें जाने में दोस्तों एक घंटा लग जाता है। तो ऐसा ना करें, बिल्कुल नज़दीक सौ दो सौ मीटर पे या तीन सौ मीटर पे जो भी होटल वगैरह है वहाँ पर ही रुकें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने दिमाग में पहले से रखनी है, क्योंकि इतने समझदार तो भाई आप भी हैं कि क्या करना है आप सभी को, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें दोस्तों मैंने आप सभी को बता दी हैं जो भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, और बाकी मैं आपको बताता रहूँगा, आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि मेरा भी एक एक्सपीरियंस है इस चीज़ का जो मैंने लिया है SSC GD के फिजिकल का, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you all of all, जय हिंद, वंदे मातरम।